Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करें question number 24। Toshiba bought hundred hens, hundred hens for rupees eight thousand rupees, ठीक है, and sold twenty of these at a gain of five percent. Okay, मतलब कह रहा है कि हंड्रेड हेंस खरीदी तोशिबा ने और कितने का खरीदी, एट थाउजेंड रुपीज़ का, एट थाउजेंड रुपीज़ का हंड्रेड हेंस खरीदी और उसमें से हंड्रेड हेंस में से ट्वेंटी हेंस को तोशिबा ने बेच दिया फाइव परसेंट के गेन पर, ठीक है, केवल ट्वेंटी को बेचा है, एट्टी को नहीं बेचा अभी। तो एट व्हाट गेन परसेंट, अब बोल रहा है कि कितने गेन परसेंट पर सी मस्ट सेल, उसे बेचना चाहिए द रिमेनिंग हेंस, जो बची हुई जो हेंस हैं, मतलब कि एट्टी जो हेंस बच गई हैं उनको कितने परसेंट में बेचेगी सो that कि गेन हो जाए ट्वेंटी परसेंट, कितने पे, ऑन the whole, मतलब पूरे हंड्रेड जब बेच देगी तो पूरे पे मतलब कि ट्वेंटी परसेंट का गेन होना चाहिए, ठीक है। तो करेंगे क्या, यहां पर हम इसको ब्रेक कर देंगे इस क्वेश्चन को। तो पहले जो दिया हुआ है ना उसको हम पहले लिख लेते हैं क्या क्या दिया हुआ है, ठीक है। तो हम लिख लेते हैं कि गिवन that, गिवन that दिया है CP of, CP of hundred hens equal to दे दिया है एट थाउजेंड, ठीक है, एट थाउजेंड रुपीज। अच्छा, सीपी ऑफ हंड्रेड हेंस निकल गया। तो यहाँ पर हमें देखिए ट्वेंटी हेंस और एटी हेंस में ब्रेक किया है ना, यहाँ पर ट्वेंटी हेंस को बेचने पर अब बोला है कि तोशिबा को फायदा हो रहा है फाइव परसेंट का, मैंने या फिर मतलब फाइव परसेंट के गेन पर मतलब बेच देती है तो बिल्कुल फायदा होगा फाइव परसेंट का। अब बोला है कि एट्टी एट्टी जो हेंस है रिमेनिंग, तो उनको कितने फायदे पर बेचेगी ताकि ट्वेंटी परसेंट का कंप्लीट पूरे पर फायदा हो। तो करना क्या होगा कि पहले CP of hundred hens equal to eight thousand दिया हुआ है, हमें क्या करना पड़ेगा कि सीपी ऑफ ट्वेंटी और सीपी ऑफ एट्टी ये दोनों को अलग अलग लिख लेना चाहिए, क्योंकि हमें यूज करना ही पड़ेगा बाद में। तो सीपी ऑफ यहाँ पर ट्वेंटी हेंस कितना हो जाएगा, तो सीपी ऑफ ट्वेंटी हेंस कैसे निकालेंगे, तो यहाँ पर देखिए अब हंड्रेड हेंस का जो टोटल प्राइस है वो है एट थाउजेंड। ये बताइए हंड्रेड हेंस का प्राइस है एट थाउजेंड रुपीज़, तो एक हैंड का कितना होगा, एक हैंड का होगा हंड्रेड से डिवाइड कर देंगे, तो एट थाउजेंड में यदि आप हंड्रेड से डिवाइड करते हैं तो दो जीरो कटेंगे, मतलब कि एट्टी रुपीज़ मिलेगा, ठीक है। मतलब ट्वेंटी हैंड्स निकालने के लिए, ट्वेंटी हैंड्स का सीपी निकालने के लिए एट्टी से मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो ये हो जाएगा twenty multiplied by eighty equal to sixteen hundred rupees, ठीक है। हमने निकाल लिया सीपी ऑफ ट्वेंटी हैंड्स। अब सिमिलरली हम निकालेंगे सीपी ऑफ एट्टी हैंड्स, तो क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई करना पड़ेगा 80 में 80 से, एट एट जा सिक्सटी फोर होता है, तो सिक्सटी फोर हंड्रेड क्या हो जाएगा रुपीज। तो अब यहाँ पर हो चुका है CP of eighty hens is equal to sixty four hundred rupees, ठीक है। अब करना क्या है, अब एसपी निकालना है आपको कितना, हंड्रेड हेंस का। ये जो एसपी निकालेंगे ना हंड्रेड हेंस का, ठीक इसी से आपको जो है वो मिल जाएगा जो हमें यहाँ पर निकालना है। At what gain percent she must sell. तो पहले यहाँ पर जितना मैं बेचेगी उसको हम मान लेंगे। तो हम यहाँ मान लेते हैं कि let Toshiba, let Toshiba sells, uh, sells the remaining, remaining hens means, uh, that is, uh, 80 hens, 80 hens, uh, at X percent, X percent gain. मान लीजिए कि X परसेंट गेन पर वो बेच देती है। तो हमें क्या होगा, हमें देखिए क्या निकालना है, हमें निकालना है एसपी ऑफ हंड्रेड हेंस। तो एसपी ऑफ हंड्रेड हेंस जो होगा वो इक्वल होगा एसपी ऑफ ट्वेंटी हेंस, मतलब सेलिंग प्राइस जो ट्वेंटी हेंस को बेचने पर मिलेगा plus SP of eighty hens, है कि नहीं। मतलब जो हंड्रेड हेंस को बेचने पर जो मिलेगा रुपया वह उतना ही होगा जितना ट्वेंटी हेंस को बेचने पर सेलिंग प्राइस होगी प्लस सेलिंग प्राइस एट्टी हेंस को बेचने पर मिलेगा। उन दोनों को ऐड करने पर मिलेगा ना इतना, बिल्कुल ये ट्रू है, मतलब कॉमन सेंस से सोचिएगा बस। तो एसपी ऑफ हंड्रेड हेंस, तो हम एसपी कैसे निकालते हैं, एसपी निकालना हो तो हमें सीपी इंटू करना पड़ता है ना, जो भी मतलब करना क्या पड़ेगा, सीपी ऑफ हंड्रेड हेंस का फॉर्मूला होता है कि सीपी ऑफ हंड्रेड हेंस निकाल लो, उसके बाद मल्टीप्लाई कर दो ब्रैकेट में हंड्रेड प्लस कितना गेन परसेंट पर बेचा जा रहा है अपान हंड्रेड से डिवाइड कर देते हैं, यही फॉर्मूला है ना, इक्वल टू। यहाँ पर देखिए एसपी ऑफ टू हंड्रेड हेंस को निकालना है तो क्या करना पड़ेगा, CP of, sorry twenty hens है, सॉरी हाँ सीपी ऑफ ट्वेंटी हेंस में मल्टीप्लाई कर देंगे हंड्रेड प्लस जितना गेन परसेंट हो रहा है यहाँ पर, जितना गेन पर बेचा गया उतना अपान हंड्रेड, यही करते हैं ना मतलब कि एसपी निकालने के लिए जो फार्मूला मेन है वही लगा रहा हूं मैं और कुछ नहीं। प्लस यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ भी वही करेंगे, CP of eighty, CP of eighty hens multiplied by क्या हो जाएगा हंड्रेड प्लस गेन परसेंट अपान हंड्रेड। ये पूरा हमारा फार्मूला बन गया, ये बन गया एक इक्वेशन, ठीक है। अब यहाँ पर हम रख देंगे वैल्यूज, तो सीपी ऑफ हंड्रेड हेंस, यहाँ पर देखिए हमने लिखा है सीपी ऑफ हंड्रेड हेंस को कितना है eight thousand, eight thousand multiplied by hundred plus gain percent. ये बताइए, ये यहाँ पर हंड्रेड हेंस मतलब क्या है, पूरा कंप्लीट है ना, पूरे पे होल है, होल नंबर ऑफ हेंस कितनी है, हंड्रेड हेंस है, और यहाँ बोला है कि ट्वेंटी परसेंट गेन हो रहा है कितने पे, ऑन द होल, मतलब कि ट्वेंटी परसेंट गेन परसेंट है, मतलब यहाँ पर यूज करेंगे हम ट्वेंटी परसेंट, मीन्स ये हो जाएगा hundred plus twenty upon hundred equal to, यहाँ पे सीपी ऑफ ट्वेंटी हेंस कितना है, यहाँ पर मैंने लिखा है सिक्सटीन हंड्रेड मल्टीप्लाइड बाई, यहाँ पे हो जाएगा हंड्रेड प्लस गेन परसेंट कितना है, देखिए तो ट्वेंटी हेंस को यहाँ पर देखिए ट्वेंटी हेंस को सोल्ड करने पर उसको गेन हो रहा है फाइव परसेंट का, तो फाइव परसेंट का यूज करेंगे यहाँ पर, plus CP of eighty hens, CP of eighty hens मैंने यहाँ निकाला है और वो निकाला है सिक्सटी फोर हंड्रेड मल्टीप्लाइड बाई, यहाँ पर रख देंगे hundred plus gain percent, gain percent हमने माना है यहाँ पर एक्स परसेंट, मतलब मान लिया कि रिमेनिंग हेंस को बेचने पर एटी हेंस को वो एक्स परसेंट का गेन हो रहा है, तो hundred plus x upon hundred ऐसे यूज कर सकते हैं, राइट। अब सॉल्व कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर दो जीरो कैंसिल हो जाएंगे दो जीरो से, और ये मिल जाएगा हमें एट्टी मल्टीप्लाइड बाई यहाँ पे हो जाएगा एक सौ बीस, वन हंड्रेड ट्वेंटी इक्वल टू, यहाँ मिलेगा देखिए दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो जाएगा, यहाँ मिलेगा सिक्सटीन मल्टीप्लाइड बाई, यहाँ ऐड कर लेंगे तो मिलेगा एक सौ पाँच, वन हंड्रेड फाइव प्लस यहाँ पर देखिए दो जीरो को जो है दो जीरो से कैंसिल आउट हो जाएगा और ये मिलेगा sixty four in bracket hundred plus x. Okay, अब यहाँ मल्टीप्लाई करके सब्सट्रैक्ट करते हैं, तो यहाँ मिल जाएगा ट्वेल्व एट जा नाइन्टी सिक्स और डबल जीरो बढ़ जाएगा यहाँ पर इक्वल टू, यहाँ कितना हो जाएगा सिक्सटीन फाइव जा एट्टी का zero five carry over and sorry हाँ एट्टी, एट्टी का एट रहेगा, sixteen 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 and sixteen का सिक्सटीन रहेगा, तो इतना आ गया plus one six eight zero, right. अब यहाँ पर सिक्सटी फोर से मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ पर क्या मिलेगा, तो सिक्सटी फोर हंड्रेड मिल जाएगा यहाँ पे, प्लस मिल जाएगा सिक्सटी फोर एक्स। अब यहाँ पे देखिए इन दोनों को ऐड करके इधर से माइनस करना पड़ेगा नाइन्टी सिक्स हंड्रेड में से, तो हम लिख सकते हैं इसको इस तरीके से, देखिए ध्यान से हम यहाँ पे लिख सकते हैं इसको सिक्सटी फोर एक्स, ठीक है, इसको हम इधर ले लेते हैं इक्वल टू, इन दोनों को माइनस करना पड़ेगा इसमें से, मतलब कि सिक्सटी इतना में से माइनस करना पड़ेगा इन दोनों को ऐड करके, इन दोनों को ऐड करेंगे तो कितना आएगा, देखिए जीरो और जीरो कितना आ जाएगा, जीरो हो जाएगा, जीरो प्लस एट एट आ जाएगा, और फोर प्लस सिक्स टेन आ जाएगा, zero one carry over and six one seven one eight, माइनस एट ज़ीरो इतना आ जाएगा, माइनस करेंगे इसमें से तो ये कितना आएगा माइनस करने पर, देखिए जीरो में से जीरो जाएगा, जीरो आएगा, जीरो में से एट जाएगा, नहीं जा पाएगा तो टेन में से एट जाएगा, दो जाए, दो हो जाएगा। और यहाँ पर देखिए फाइव बचा, फाइव में से जीरो जाएगा, फाइव ही रहेगा। उसके बाद से नाइन में से एट जाएगा, वन आएगा, इतना आ गया। अब यहाँ पर क्या करेंगे, एक्स की वैल्यू निकाल लेंगे अब यहाँ से, तो एक्स बराबर हो जाएगा one five two zero upon sixty four. अब यहाँ से कटाते हैं एट से, एट एट जा सिक्सटी फोर, यहाँ से एट कटेगा, एट टू जा, एट वन जा एट यहाँ होगा, सेवन सेवेंटी टू हो जाएगा, एट नाइन जा सेवेंटी टू होता है, जीरो हो जाएगा। और फिर टू से कटेगा, टू फोर जा एट और टू नाइन जा एटीन एंड टू फाइव जा टेन, नाइन्टी फाइव हो गया। अब फोर से यहाँ पे कटा लेते हैं, फोर वन जा फोर और ये कटेगा तो क्या मिलेगा, डेसिमल मिलेगा जो भी मिलेगा, तो फोर से नाइन मिल जाइए, फोर टू जा एट, फोर टू जा एट हो गया, कितना बचा, एक बचा, फिफ्टीन हो गया। फिफ्टीन में ले जाइए तो फोर थ्री जा ट्वेल्व, फोर थ्री जा ट्वेल्व पॉइंट ट्वेल्व हो गया तो कितना थर्टी हो गया, फोर सेवन जा, फोर सेवन जा कितना होता है ट्वेंटी एट, और टू बचा कैरी ओवर ना, ट्वेंटी बच गया, और फोर फाइव ट्वेंटी होगा, मतलब twenty three point seven five percent. This is your X. X क्या माने थे हमने, यहाँ पर एक्स परसेंट गेन माना था और यही आपका वैल्यू मिल गया twenty three point seven five percent and this is your required answer. तो लिख सकते हैं कि hence C must sell 80 hens at 23.75% gain to profit 20% on the whole. Okay, तो ये आपका हो गया है सॉल्यूशन, आंसर आपका होगा यही, ठीक है, 23.75%। Thank you so much for watching, bye.